माता दी तो सुबह हो चुके और अब हम लोग निकलने वाले माता रानी के भावन के लिए तो आप अगर श्रीमाता वैश्मोदी वी कट्रा आना चाहते हो तो इस वीडियो को लास तक जरूर देखना क्यों कि मैं इसमें चोटी सी चोटी टीटेल साथ से सेर करने वाली हूं और बज़त से लेके सब कुछ सेर करूंगी च्रेकिंग में क्या से आपको ले जाना है तो इस टे कनेक्टेट एक वेलकम बैक तो अब हम लोग जा रहे हैं बाल गंगा और वहां से चड़ाई होगी जहां मंदर जाने की और वहां पर कैसे जाते हैं और कितनी लंबी चड़ हें तो मैं सारी इंफ्रमिशन आपको किसा सेर करें भी अनेक्टेट होटल भी बड़े आथा है यहां के सब भी स्थाफी अच्छी है यह कि यह का सारा महाओली आपी अच्छा बहात अच्छा है आकर राए मिलना बहाला है भास दानति बलना वाली है तो हम लोगो की गाडी यही इस इवैं से हम लोगों को बांगा तक छोड़ा जाएगा और इस होटल में लोगों रुका था ऐसे मैं बता चुकी फिर भी बता दे रही हूँ क्योंकि यह की सर्विस बहुत अच्छी थी मुझे कोई पैसे नहीं दिये गया है यहां के बार मैं बताने के लिए होटल ब आदमी आराम से अज़ेस्ट होगे थे बिल्कुल भी प्रॉब्लम ने थी हमें तो यहां पर आपके थुरा बहुत बात बार बार्गेंग भी कर सकते हो रूम के लिए तो हम लोगों को 3500 में डबल रूम मिला था 3500 में इस लिए मैं बता दे रही हूँ क्योंकि हम लोग तो 3500 में मिला था तो आप लोगों को तदा में में बले तो आपको मैं पाले ही बता दे रही हूँ कि उन लोगों कमाई ही है तो अबिस्ली आप अपने वे से देश लेना आप थोड़ा बॉत मैंनेज भी कर सकते हो बार्गेंग वगरा चार तो मेरे पिता जी मेरे सब मेरे टरी पिने होटल सबके खच्चे को लेके आप 10,000 में अ राम से महतरार नहीं के दर्सन कर सकते हो यहां तक आ सकते हो आपको कोई भी बी Chrיפ जिसमें आपको सिर्फ एंट्री लेरे के लिए 3-4 घंटे लग सकते हैं आप मेरे पीछे लाइन देख रहे हो वो एंट्री वाली लाइन थी तो हम लोगों ने ऑल्लाइन करवा लिया था तो हम लोगों जल्डी मिल गई थी तो हमारी चेकिंग स्टार्ट हो चुके है फाइनल जरूरी है रखना अपने बैग में आप एक छोटा सा बैग टाक रख लो ताकि आप अपनी कुछ जरूरत की सामाल ले जा सको और नीचे से आपको गोडी वगएर भी मिल जाएंगी गोडी पाल की यह सब भी होती है लेकिन हम लोग ट्रेक करके जा रहे हैं क्योंकि हम देखो रास्ते में पानी जरूर प्रिग लेना और हडीना तो करीना बॉर्टल सेखना मतली क्योंकि हम लोगों ने बेग को फिकर दीती है एक्चुली नीचे दो किलोमेटर तक फुल मार्केट है सारे सॉप्स लगे रहे हैं बत ऊपर जाने के बाद सिर्फ आपको नलकी इसलिए उथमें पानी बराबर आता है थनदा पानी ग़रम पानी बहुत बढ़ यह शुद। नहीं फेकां रहे हैं तो अगर आप जा रहे हों अगर पानी खड़ी देए हो तो नीचीं करना लोगों पानी मतल शॉंच आशे पेक घर शुच को अगर लोगों ऑपना थनी ल मुझे तो बिल्कुल भी ठकावट में होगा। इतनी अच्छी वाइब है यहां कि मैं क्या ही बताओ इतनी सांती है यहां पे और यह नजारे आपको तो बिल्कुल भी ठकने नहीं देंगे। अच्छ में मातरानी आपको कहीं से देख रही है तो सच्छ में बहुत अच्छा लग रहा है आप दी आओ। जितना ऊपर आप चर्टे जाओगे उतने सुन्दर सुन्दर नजारे आपको लिखिए। तो गाइज लगभग 6 किलोमेटर चल चुके हैं हम अभी बच 10 किलोमेटर बाकी है और तो प्रेम से बोलो जाया महता दी। ड़ी अचल बच्छों को लेकर आपको तो आपको बहुत जाने के लिए जाना के लिए दौ रास्ते हैं एक है और एक है हाथी मच्छे तो हैंको 5.5 किलोमेटर और हाथी मच्छे 6.5 किलोमेटर है तो फाइनली थोड़ा थोड़ा करके हम लोग पुमाच ही है अब बस पाँच हुए तो बहुत ही अच्छा लग रहा है बहुत ही संतर नगा रहा है और फाथ इस देडालू लोगे हैं आपके जब कि आप सीजिया ने फिर भी बहुत सारे लोगे है तो अब हम लोग थोड़ा पाँच में पहुच नहीं वाले हैं बहुत सुरे समय नगारे काफे अच्छे आ रहे हैं तो मेरे वीडियो के साथ लास तर बने रहे हैं मैं आपको अभी तक हम लोगों कम से कम तीन धंटे लग गया है ओपर चढ़ाई करने में एक्शली मेरी मेरी में थोड़ा स्लोश हो तो यहां से रास्ते डिवायड हो जाते हैं घोरी और पाल की वगारा की रास्ते आपको हाती मच्छे चले जाते हैं और इधर से जो हम लोग जा रहे हैं हीम कोटी से वहां पे आपको बैटरी कार वज़ेगी जो 300 मेरे इश्रीशन होता है तो आप चाओ तो यहां से भी मित थोड़ा सा रिष्ट कर लिए हमने फूर्ट रेक स्टार्ट रहते हैं तो हम तो थोड़े देर में पहुंचने ही वाले हैं फाइनली फूरा सी रफ ट्रेक हैं अब कोशन सी की चल के जाना है चल की आए हैं तो बहुत है अच्छा लग रहा है हम उन्टारेक कर लिए थोड़े देमे में नहीं हम दोग बहुंचने ही वाले हैं और मेरे पीछे का यह ज्यूफ पाउप खुशन रते हैं खुछ भी भूब घुझर है कोशन दर रहे होए जामान के बैदी की दौर मातरानी नजर आने वाला है और अभी हम लोगों को दो तीन गंटे तो अब लगेंगे तो आपको एंट्री दी जाएगी मातरानी के बहुन के लिए तो अब ज्यादा दूर्ट है नहीं और यहां से थोजी ही तेर में मातरानी का बहुन इसने लगेगा और बहुत ही बहुत ही बहुत ही अच्छी वाइब आ रही है फाइनली मातरानी का बहुत नजर आ गया जैसे जैसे साम हो रही थी वैसे नजारे इसे ने सुन्दर होते जा रहे थे मैं क्या ही बताओ साम हो गई साम तो यहां से मैं आपको कुछ इंपरमेटिव चीज़े बता देती हूं यहां पर आओ तो एक दुछादर चरूर लेकर आना बच्छे की बढ़ेकर आना और एक जोड़ी सब्रा लेकर आना ठाके उपर में आप नहांके भी माता के ठाउन में प्रवेश कर सको और दूसरी च आपको पांचे गंटे लाइन में आपको लगने पड़ेंगी तकि आप अपना सामान से तो हम लोगों ने गंड़ी करणे चाहरी यहां करने के बावा भारों दृस्ण करनें से आएंगे यही तक यह वीडियो है इसके आगी कि वीडियो नहीं बनाओ एक फीफोन लोकर में पर कोई नहीं इतने अच्छे से हम लोगों ने मातर अंपिशन किये है तो हम लोग बाबा के दसन करके डारेक्ट निंचे उतर चुके थे हैं हेलिकॉप्टर थे उन सब चीजों की वीडियो नहीं है मेरे पास पर कोई नहीं इतने अच्छे से हम लोगों ने मातर अंपिशन किये है तो आप लोगों ने अच्छे से बड़्डे कर लिया है और मातर अंपिशन करके भी नीचे उतर चुके हैं तो यह सारी वीडियो में मैंने आपको फुल डिटेल से इंफॉर्मेशन बताई है अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीज़ेगा मैं शैनल को सब्स्क्राइब जरूर कीज़ेगा मातर अंपिशन कर पकड़े और हम लोगों ने इत अच्छे से मेरे भाई का वर्डे मनाया है बिल्कुल जैस्टेक्टर नहीं था जैम आता दी बाई